Salman Khan की मच अवेटेड मूवी Race 3 जो है वो सिनेमा घरों में लग चुकी है और सिनेमा घरों में दस्तक देने के साथ साथ ही इस मूवी को कई मिले जुले रिएक्शंस मिल रहे हैं। वहीं अगर बात करें बॉलीवुड रिएक्शंस की तो Aamir khan का रिएक्शन दोस्तों सामने आ गया है। जी हाँ दोस्तों, जब Aamir khan से पूछा गया कि उन्हें Race 3 कैसी लगी तो उनका काफ़ी मिली जुली सी प्रतिक्रिया लोगों के सामने आई। उन्होंने कहा कि ये मूवी जो है एक्शन के नए मुकाम हासिल करेगी, क्योंकि अब तक किसी भी बॉलीवुड मूवी के अंदर इस तरीके का एक्शन नहीं दिखाया गया है, वो भी 3D के अंदर। Salman khan की ये 3D movie काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। इस मूवी के एक्शन डायरेक्टर टॉम स्टुअर्ट्स ने काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम किया है। वहीं अगर बात करें इस मूवी के VFX की और बाकी टेक्निकल टीम की तो इसके पूरे स्टाफ को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, क्योंकि इसके पूरे टेक्निकल स्टाफ ने भी इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा दमदार बनाने के लिए काफ़ी अच्छा काम किया है। यानी कि Salman khan की ये जो मूवी है वो Aamir khan को भा गई है। वैसे आपको बता दें कि Salman khan की सभी मूवीज़ Aamir khan को अक्सर अच्छी ही लगती हैं और वो अच्छे ही कमेंट्स देते हैं। अगर आपने ये मूवी देखी है तो आप भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको Salman khan की ये मूवी कैसी लगी है और सब्सक्राइब करें देखो देखो, क्योंकि बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर आपको यहीं मिलेगी सबसे पहले।